आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 10 की प्रश्नावली 3.5 की सवाल नंबर दूसरा का पहला हल करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आपको बोर्ड एग्जाम में 4 अंक के आते हैं। दोस्तों इस सवाल को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अगर आप इस सवाल को देख लेते हैं तो आप आसानी से 4 अंक प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों सवाल में बोला है कि ए और बी के किन मानों के लिए निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, यानी कि इसमें आपसे ए और बी के मान पूछा है। अब दोस्तों सवाल में बोला है कि इसका अपरिमित रूप से अनेक हल है। दोस्तों अपरिमित रूप से अनेक हल तब होता है जब A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two होता है। कहने का मतलब अगर ए वन बट्टे ए टू, बी वन बट्टे बी टू और सी वन बट्टे सी टू का मान बराबर होता है तो अब अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। दोस्तों आपके किताब में 51 पृष्ठ में यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि लिख दिया साफ साफ कि A one by A two, B one by B two और सी वन बाई सी टू जब बराबर होते हैं तो इसका हल अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोस्तों। अब दोस्तों इसी प्रकार से हल करते हैं सवाल नंबर दूसरा के पहला को, यानी कि आपको पता होगा कि समीकरण एक में जो x के गुणांक होते हैं इसको मानते हैं दोस्तों a1 और y के गुणांक को मानते हैं b1 और इसको मानते हैं दोस्तों c1। इसी प्रकार से हम लोग मानेंगे दूसरे वाले समीकरण में, यानी कि x के गुणांक को a1, यानी कि x के गुणा में ये वाला पूरा है तो a1 का मान ये वाला पूरा होगा। इसी प्रकार से y के गुणांक को मानते हैं दोस्तों b2, यानी कि ये वाला पूरा होगा b2 का मान। दोस्तों यहाँ पर भी a2 होगा क्योंकि समीकरण एक में a1 हुआ है तो दूसरा में a2 होगा। इसी प्रकार से इसको मान लेंगे दोस्तों c2, यानी कि c2 का मान ये वाला पूरा होगा। दोस्तों आप फिर से समझ लीजिए, यानी कि x के गुणांक को मानते हैं a2, यानी कि x को छोड़ करके बाकी जितना रहेगा सबको मानना है। यहाँ पर भी y को छोड़ करके बाकी जितना रहेगा सबको मानना है, और यहाँ पर जितना कुछ रहेगा सबको मान लेना दोस्तों, c1 या c2 जो रहेगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे कितना हो गया, a1 का मान हो गया 2, b1 का मान दोस्तों 3 और c1 का मान 7। इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे हो गया a2 का मान a minus B, B two का मान a प्लस बी और c2 का मान three A plus B minus two. तो इस प्रकार से सबसे पहले आपको पता होगा कि जब अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं तो क्या होता है, A one by A two बराबर होता है B one by B two और C one by C two के। तो इस प्रकार से आपने लिख लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ए वन का मान 2 है तो 2 लिखेंगे और यहाँ पे ए टू का मान दोस्तों ए माइनस बी है तो उतना ही लिखेंगे।
बराबर बी वन का मान है थ्री तो रखेंगे थ्री बाई बी टू का मान है A minus B, sorry A plus B है तो आप ए प्लस बी रखेंगे। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पे सी वन की मान है सेवन बाई कितना दोस्तों सी टू का मान है three A plus B minus two. इस प्रकार से आपने रख लेनी है। अब दोस्तों करना ये होता है ना कि आप एक बार इसको इसके बराबर और इसको इसके बराबर ले सकते हैं, आपको जो मर्जी हो ले सकते हैं। यानी कि तीन ठो है तो तीन ठो में किसी भी दो ठो को आप आसानी से ले करके हल कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पे लेता हूँ एक बार इसको साथ में और एक बार इसको लेता हूँ साथ में, यानी कि आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, एक बार one by A minus B बराबर seven by three A plus B minus two लेता हूँ साथ में, और एक बार इसी प्रकार से मैं ले लूँगा three by A plus B बराबर seven by three A plus B minus two को। दोस्तों आपको पता होगा कि इसका गुणा इधर करते हैं, इसका इधर करते हैं, तो कितना हो जाएगा टू कोष्ट में three A plus B minus two, जब इसका गुणा इधर होगा तो कितना हो जाएगा सेवन कोष्ट में ए माइनस बी। अब दोस्तों ये वाला अगर कोष्टक के बाहर है तो कहने का मतलब ये होता है कि ये वाला गुणा में है और ये वाला कोष्टक के अंदर सभी में सब गुणा करेगा। जब इसमें गुणा करेगा तो हो जाएगा तीन दूना छः ए प्लस, जब इसमें गुणा करेगा तो हो जाएगा टू बी और माइनस दो दूनी चार बराबर seven A minus seven B. अब दोस्तों ए और बी को लाएंगे एक साइड तो क्या होगा six A plus two B, अगर ये वाला इधर है प्लस में, अगर इसको लाएंगे इधर हो जाएगा माइनस में सेवन ए, ये वाला आएगा इधर प्लस में है, सॉरी इधर है माइनस में, अगर आप इसको लाएंगे इधर तो हो जाएगा प्लस में सेवन बी बराबर यहाँ पर दोस्तों माइनस फोर है, अगर आप लाएंगे इसको इधर तो हो जाएगा प्लस में फोर। इस प्रकार दोस्तों यहाँ पे है सेवन, सेवन ए माइनस में और यहाँ पे है सिक्स ए प्लस में, तो प्लस माइनस घटता है, जब सात में घटेगा छः तो बचेगा एक, यानी कि सिर्फ ए लिखेंगे और दोस्तों बचेगा माइनस में, क्योंकि दोस्तों एक यहाँ पर छुपा होता है। अब दोस्तों माइनस इसलिए लिखे हैं क्योंकि आपको पता होगा कि अगर प्लस माइनस होता है तो जो संख्या बड़ा होता है चिन्ह उसी के लिखते हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पे सेवन ए बड़ा था तो यहाँ बचेगा माइनस ए। अब दोस्तों टू बी और सेवन बी यानी ये दोनों प्लस में है तो कितना हो जाएगा सात दो नौ बी बराबर फोर। इसको मान लेता हूँ समीकरण नंबर एक। अब दोस्तों इसी प्रकार से आपने इसको भी हल कर लेनी है, यानी कि इसको तो क्या हो जाएगा इसका गुणा इधर इसका इधर। दोस्तों जब तीन गुणा करेगा ये सब में तो कितना हो जाएगा तीन त्रिक नौ A minus three B, sorry दोस्तों प्लस है, और माइनस तीन दूना छः बराबर सात गुणा करेगा इसमें तो seven A plus seven B. Same इस प्रकार से ए और बी वाले को लाएंगे एक साइड तो कितना हो जाएगा ध्यान दीजिएगा, यानी कि नौ ए प्लस थ्री बी, ये वाला आएगा इधर हो जाएगा माइनस सेवन ए और माइनस सेवन बी बराबर दोस्तों छः, क्योंकि माइनस तो आएगा तो प्लस हो जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा नौ ए प्लस में सात ए माइनस में, नौ में सात घटेगा तो टू ए बचेगा प्लस में, क्योंकि प्लस वाला बड़ा है। इसी प्रकार से यहाँ बचेगा दोस्तों माइनस फोर बी, क्योंकि माइनस प्लस घटेगा, जब सात में तीन घटेगा चार बचेगा और चिन्ह माइनस का बराबर छः। इसको मान लेना समीकरण दूसरा। अब दोस्तों समीकरण एक और दो को हल करके आपको ले आना है ए और बी का मान। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप कर पाएंगे, लेकिन मैं फिर भी करता हूँ। दोस्तों आपको पता होगा कि समीकरण एक और दो को हल करने के लिए यहाँ पे ए वाला या तो बी वाला कोई बराबर होना चाहिए। दोस्तों समीकरण एक में यहाँ पे सिर्फ ए है और दो में यहाँ पे टू बी है, सॉरी टू ए है। तो अगर आप चाहेंगे कि ए को बराबर किया जाए तो आप समीकरण एक में दो से गुणा करा देंगे। तो आप लिखेंगे कि समीकरण एक में, समीकरण एक में दो से गुणा कराने पर, क्या कराना पर, गुणा कराने पर, अगर आप इसमें दो से गुणा कराएंगे तो हो जाएगा दोस्तों माइनस टू ए और नौ दूना अठारह प्लस में बी बराबर चार दूनी आठ। समीकरण दोस्तों ये पहला था। अब यहाँ पे लिखेंगे जोड़ने पर, क्योंकि यहाँ प्लस माइनस पहले से ही है तो प्लस माइनस कट जाएगा। अब दोस्तों यहाँ ऊपर माइनस नीचे प्लस, प्लस माइनस घटता है, जब अठारह में घटेगा चार तो बचेगा चौदह बी प्लस में, क्योंकि बड़ा है प्लस संख्या, और यहाँ पे आठ छः चौदह, यानी कि बी का मान निकल जाएगा चौदह बट्टे चौदह यानी कि एक। इस प्रकार से दोस्तों बी का मान हो गया एक। अब दोस्तों मैंने बोला था कि जैसे ही आप किसी एक का मान निकाल लेते हैं तो उसका मान किसी भी समीकरण में रख करके दूसरे का मान भी निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने यहाँ बी का मान निकाल लिया, तो लिखेंगे दोस्तों कि बी का मान, बी का मान समीकरण एक में रखने पर। अब दोस्तों समीकरण एक कितना है, समीकरण एक है दोस्तों कितना, minus A minus A plus nine B बराबर फोर, यानी कि बी का मान यहाँ पे एक निकल चुका है, यानी कि माइनस ए और यहाँ पे दोस्तों आ, प्लस नौ एक कम नौ हो जाएगा, यानी कि दोस्तों इसको लिख सकते हैं माइनस एक बराबर नौ एकम नौ प्लस में हो जाएगा। अब दोस्तों जब बराबर के इस साइड लाएंगे नौ को तो हो जाएगा माइनस में, यानी कि माइनस ए बराबर माइनस फाइव, क्योंकि प्लस माइनस घटेगा और चिन्ह रहेगा माइनस का, माइनस माइनस प्लस, यानी कि ए का मान दोस्तों हो गया पाँच। इस प्रकार से हमने यहाँ पे ए का मान पाँच और बी का मान कितना दोस्तों एक निकाल लिया। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस सवाल को भी आप बहुत ही आसान तरीकों से लगाना सीख गए होंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी वीडियो आगे भी मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।